Hello friends, welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो क्रूड ऑयल और USOIL में हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है, कौन सी चीज़ें हैं जो कि इंपैक्ट डाल रही हैं और क्या रहेंगे हमारे टारगेट्स। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 18 अक्टूबर 2023 को क्या यहाँ पर रह सकता है क्रूड ऑयल में, क्या हमारे रहेंगे टारगेट्स। तो दोस्तों 18 अक्टूबर यानी कि यहाँ पर वेडनेसडे का जो दिन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्रूड ऑयल और USOIL के लिए, और काफ़ी अच्छा डाटा यहाँ पर क्रूड ऑयल और USOIL से रिलेटेड आने वाला है। और उसके बारे में मैंने आपको हमारी जो डेली हम आपके लिए वीडियो लेकर के आते हैं डाटा वाली वीडियो, उस वीडियो में पूरा डिटेल में आपको बताया हुआ है कि कौन-कौन से डाटा ऐसे आएंगे जो कि क्रूड ऑयल के ऊपर इंपैक्ट डालेंगे। तो अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को डेली देखा कीजिए दोस्तों। डेली हम आपके लिए वो वीडियो लेकर के आते हैं और जो नेक्स्ट डे वाली वीडियो है उसका लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगा। तो दोस्तों उसमें मैंने आपको बताया कि दो इंपॉर्टेंट यहाँ पर चीज़ें होने वाली हैं। एक तो इन्वेंट्री का डाटा आने वाला है, क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री का डाटा, और वो डाटा एक तो सुबह मीन्स यानी कि 12 बजे के बाद अभी 2 बजे आएगा, 2 ए एम पर इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग, और साथ ही शाम को 8 बजे भी आना है। और जो डाटा आना है उसका क्या इम्पैक्ट रहेगा, कैसे वो रहेंगे, क्या इम्पैक्ट उनका रहेगा, यहाँ पर वो सारा का सारा मैंने उस डाटा वाली वीडियो में भी बताया हुआ है। और साथ ही एक और चीज़ यहाँ पर होने वाली है जो कि क्रूड ऑयल के ऊपर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इम्पैक्ट डाल रहे, डालेगी, वो है चाइना का डाटा। तो वो भी मैंने आपको डिटेल में उस वीडियो में बताया हुआ है। तो वो डाटा जो आना है, सुबह सुबह वो डाटा आना है चाइना का डाटा, और आपने नोटिस भी किया होगा पहले भी जब, जब भी चाइना, चाइना का डाटा यहाँ पर आता है तो उसका बहुत बढ़िया इम्पैक्ट हमें देखने को मिलता है क्रूड ऑयल के ऊपर। तो अब डाटा जैसा आता है वैसे ही अगर पॉजिटिव आता है चाइना के लिए डाटा तो वो पॉजिटिव इम्पैक्ट डालेगा क्रूड ऑयल पे, अगर नेगेटिव आता है तो नेगेटिव साइड को हमारा मूव देखने को हमें मिल सकता है क्रूड ऑयल में। और जो ये डाटा आने हैं हम आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेशन उनका दे देंगे। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक उसका आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये दो डाटा आने हैं और वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डालेंगे। अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या रहा पूरा दिन भर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक पर्टिकुलर यहाँ पर इस जगह पर ही ये मूव करता रहा है, पूरा दिन भर ये एक पर्टिकुलर रेंज में रहा है। लास्ट में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थोड़ी लंबी कैंडल्स यहाँ पर बनी है। इसके अलावा पूरा दिन भर ये एक पर्टिकुलर रेंज में ही यहाँ पर रहा है। हमारे जो ऊपर वाले लेवल्स थे यहाँ पर ये, ये ब्रेक हुआ ये वाला लेवल और ऊपर वाला TARGET यहाँ पर एक्टिवेट हुआ। ज़्यादा ऊपर तक ये जा, जा नहीं पाया, थोड़ा नीचे गया, लेकिन एंड में ये वापस ऊपर यहाँ पर हमारे TARGET को इसने अचीव करा और उसके बाद नीचे की ओर को आते हुए इसने डाउन साइड का भी यहाँ पर यहाँ ये जो TARGET है ये अचीव इसने करा है। फिलहाल वापस ये थोड़ा सा ऊपर की ओर को मूव कर रहा है और सेम ऐसा ही हम देखें तो USOIL में भी रहा है। USOIL में भी ये इस पर्टिकुलर रेंज में रहा नीचे यहाँ पर, और जो हमारे दिए हुए लेवल्स थे उन लेवल्स को ये तोड़ नहीं पाया और इसी पर्टिकुलर रेंज में ये मूव करता रहा है। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम जान लेते हैं कि ये ऐसा क्यों हो रहा है।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, दो बहुत ही इंपॉर्टेंट फोर्सेस यहाँ पर लग रही हैं। पहली फोर्स तो ये है जो कि मिडिल ईस्ट में जो यहाँ पर युद्ध चल रहा है और वो दिन ब दिन और भी ज़्यादा घमासान होता जा रहा है और हमास के अलावा अब जो यहाँ पर दूसरा जो दूसरी तरफ का जो बॉर्डर है तो वहाँ पर भी अब अटैक होना शुरू हो गए हैं उस तरफ को भी। तो यहाँ पर उन दोनों तरफ से जो यहाँ पर इतना भयंकर ये युद्ध बढ़ता जा रहा है, उसकी वजह से ईरान की इन्वॉल्वमेंट होना अब और ज़्यादा तय होता जा रहा है। और इसकी वजह से यहाँ पर अब क्या हो रहा है कि अगर ईरान इसमें इन्वॉल्व हो जाता है तो क्रूड ऑयल के ऊपर बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर सप्लाई के ऊपर असर पड़ेगा। और अगर सप्लाई रुक जाती है उसकी या कम हो जाती है तो उसकी वजह से क्रूड ऑयल के ऊपर पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें देखने को मिल सकता है। तो इसलिए यहाँ पर ये ऊपर की तरफ को यहाँ पर जा रहा है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ी एक विक बनी हुई है यहाँ पर, ऊपर की तरफ को ये जा रहा है, लेकिन प्रेशर नीचे की ओर को वापस है। तो यहाँ पर भी ये, यहाँ पर ये ऊपर की ओर को यहाँ तक गया, लेकिन वापस काफ़ी नीचे को आ गया। तो यहाँ पर नीचे की ओर को आने का क्या रीज़न है? अब ऊपर का तो रीज़न मैंने आपको बता दिया कि ऊपर की ओर को ये जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो युद्ध चल रहा है उसकी वजह से ऐसा हो सकता है। लेकिन नीचे की ओर को क्यों आ रहा है? वो इसलिए आ रहा है क्योंकि अब जैसे जैसे युद्ध बढ़ता जा रहा है और ज़्यादा वास्ट होता जा रहा है, वैसे वैसे क्रूड ऑयल जो है अब महंगा होना शुरू हो जा, हो जाएगा। और ये जितना ज़्यादा महंगा होगा, इकोनॉमीज़ के ऊपर उतना ही ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डालने जा रहा है। ये चीज़ें ज़्यादा महंगा होना शुरू हो जाएंगी और जब चीज़ें ज़्यादा महंगा होना शुरू हो जाएंगी तो इसका मतलब है कि इन्फ्लेशन इंक्रीज़ हो जाएगा, सीपीआई इंक्रीज़ हो जाएगा। और जब सीपीआई या इन्फ्लेशन ये इंक्रीज़ हो जाएगा तो उसकी वजह से जो अलग-अलग देशों की गवर्नमेंट्स हैं उनको इंटरेस्ट रेट्स और ज़्यादा बढ़ाने पड़ेंगे। और जब इंटरेस्ट रेट और ज़्यादा बढ़ेंगे तो कंपनीज जो हैं वो ज़्यादा लोन नहीं ले पाएंगी, और जब वो ज़्यादा लोन नहीं ले पाएंगी तो उसकी वजह से उनमें ग्रोथ होना कम हो जाएगा या रुक जाएगा और चीज़ें महंगी हो जाएंगी। तो वो जितने उनके पास पैसा होगा, जितने उनके पास फंड्स होंगे, उनसे वो रॉ मटेरियल भी नहीं परचेज कर पाएंगी। तो यहाँ पर एक पूरा का पूरा इसकी वजह से इकोनॉमिक स्लो डाउन आ जाएगा और कंपनीज की ग्रोथ रुक जाएगी ऑल ओवर द वर्ल्ड. और ये जो एक फियर है इकोनॉमिक स्लो डाउन का, ये क्रूड ऑयल के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि इकोनॉमीज जो होती हैं जब वो फास्ट ग्रोथ करती हैं तो वो और ज़्यादा क्रूड, क्रूड की कंजप्शन करती हैं और क्रूड की डिमांड इंक्रीज होती है और वो पॉजिटिव होता है क्रूड, क्रूड ऑयल के लिए। लेकिन जब इकोनॉमिक स्लो डाउन आता है या उसका डर आ जाता है तो उसकी वजह से ये फियर हो जाता है कि अब क्रूड ऑयल की डिमांड घट जाएगी, और जब क्रूड ऑयल की डिमांड घट जाएगी तो उसकी वजह से क्रूड ऑयल यहाँ पर नीचे की ओर को जाता है।
तो जो चीज़ क्रूड ऑयल के प्राइसेस को बढ़ाने में यहाँ पर हेल्पफुल हो रही है, वही चीज़ क्रूड ऑयल के प्राइसेस को घटाने में भी यहाँ पर हो रही है। मींस ये जो युद्ध है यही प्राइस को बढ़ा भी रहा है, लेकिन यही प्राइसेस को कम भी कर रहा है। प्राइसेस को बढ़ा इसलिए रहा है क्योंकि सप्लाई रुक जाएगी, और कम इसलिए कर रहा है क्योंकि इकोनॉमिक स्लो डाउन भी आ जाएगा महँगाई की वजह से। तो इसकी वजह से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये अपोजिंग फोर्सेस बहुत ही स्ट्रांग हैं एक दूसरे के, और उसकी वजह से ये ज़्यादा मूव नहीं कर पा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पिछले दिन भी कुछ खास मूव हमें देखने को नहीं मिले। यहाँ पर जितना ज़्यादा ऊपर को गया उतना ही वापस नीचे को भी आ गया था। वन, वन आवर का टाइम फ्रेम भी अगर हम देखें यहाँ पर वन डे का टाइम फ्रेम यहाँ पे देखते हैं तो वन डे के टाइम फ्रेम को देखें अगर, तो पिछले दिन का कैंडल आप देख सकते हैं कि यही बना था एक। यहाँ पर आप देख सकते हैं इतनी छोटी सी बॉडी बनी थी, ऊपर की ओर को इतनी लंबी विक, नीचे की ओर को भी इतनी लंबी विक, जो कि शो करता है कि कितना ज़्यादा यहाँ पर प्रेशर है यहाँ दोनों तरफ की फोर्सेस का। और आज भी आप देख सकते हैं बॉडी कितनी छोटी सी बनी हुई है और ऊपर की तरफ को इतना ज़्यादा यहाँ पर विक बनी हुई है और नीचे की तरफ को छोटी सी विक बनी हुई है। तो यहाँ पर अब इकोनॉमिक स्लो डाउन जो है वो भारी पड़ता जा रहा है और उसका जो है नुकसान पूरी की पूरी जो इकोनॉमीज हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड उनको यहाँ पे सहना पड़ सकता है। तो अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या हमारे टारगेट्स रह सकते हैं क्रूड ऑयल में। तो क्रूड ऑयल में यहाँ पर आप फिलहाल ये जो लेवल है 7200 का, इस लेवल के ऊपर एक ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए। अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा रहेगा 7225 का, और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो फिर हमारा यहाँ पर नेक्स्ट TARGET ये लेवल रह सकता है, और ये लेवल है 7265 का। और 7265 के ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 7304 का यहाँ पर रह सकता है। जबकि डाउन साइड के लिए यहाँ पर आप इस लेवल को ब्रेक हो जाने दीजिए, रेड कैंडल की क्लोजिंग वन आवर वाली रेड कैंडल की क्लोजिंग इसके नीचे आने दीजिए। अगर आती है तो फिर हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पर 7143 का रह सकता है। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है दोस्तों तो यहाँ पर आप वेट कीजिए इस लेवल के टूटने का, क्योंकि ये आज का लो है, प्रीवियस डे का लो है, और नेक्स्ट डे जो प्रीवियस डे का लो होता है वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देता है। तो इसलिए आप इस लेवल को ब्रेक हो जाने दीजिए। और ये जो लो है वो है 7132 पर, इसके नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए। मीन्स अगर पहले इसके नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो ये TARGET आपका रहेगा, यानी कि 7169 को तोड़ता है तो 7143 TARGET रहेगा। उसके बाद आप वेट कीजिए इसको तोड़ने का, 7132 को। अगर ये भी टूटता है, रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 7108 यहाँ पर हमारा नेक्स्ट TARGET रह सकता है। जबकि उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रहेगा, जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर हमारा रह सकता है यहाँ पर वो हमारा रहेगा ये वाला लेवल, यानी कि 7070 का। तो ये हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है क्रूड ऑयल में। और USOIL में दोस्तों अगर आपको ट्रेड करना है तो आपको यहाँ पर एक्सनेस का अकाउंट होना आपके पास बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप एक्सनेस का अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पर सिर्फ 3.50 डॉलर की ज़रूरत होगी ट्रेड करने के लिए। जबकि mcx में जब आप क्रूड ऑयल में ट्रेडिंग करते हैं तो आपको एक हैवी मार्जिन लैक्स में रखना पड़ता है, जो कि छोटे इन्वेस्टर्स के लिए काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। तो आप यहाँ पर USOIL में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, यानी कि आप एक्सनेस पर अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए और USOIL में ट्रेडिंग की शुरुआत कर लीजिए। आपको सिर्फ 3.50 डॉलर से ही आप यहाँ पर 0.01 का लॉट परचेज कर सकते हैं। और सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है, आप आंख बंद करके इसके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। दुनिया में बहुत सारी कंट्रीज़ में ये है और ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जो कि किसी एक आध कंट्री में है और वहाँ पर भी बैन किया जा रहा है, ऐसा नहीं है। बहुत सारी कंट्रीज़ में है, इंक्लूडिंग इंडिया, बेस्ट परफॉर्मेंस अभी तक दे रहा है और मेरा अपना अकाउंट इसके अंदर है, मेरा बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस इसके साथ रहा है। तो आप भी अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए। आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर वीडियोस बना रखी हैं, आई बटन में उनका लिंक मिल जाएगा आपको और उनमें बताया हुआ है कैसे अकाउंट ओपन करना है, मनी ऐड करनी है, विड्रॉ करनी है। और साथ ही आपको यहाँ पर वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप जा सकते हैं, वहाँ पर सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा एक्सनेस का, उस पर क्लिक कीजिए और अकाउंट ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि क्या रह सकता है USOIL में। तो USOIL में यहाँ पर हम इस लेवल को फर्दर एक्सटेंड कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस लेवल ने काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर रेसिस्टेंस दे रखा था। तो अब हम यहाँ पर इसी लेवल की बात कर लेते हैं। यहाँ पर अगर ये लेवल ब्रेक होता है 86.88 तो आपका यहाँ पर नेक्स्ट TARGET ये रह सकता है। और ये जो लेवल है यहाँ पर इसको थोड़ा सा हम और बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर ये लेवल है 87.28 का और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो नेक्स्ट TARGET 87.65 का रहेगा और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 88.04 रहेगा। जबकि डाउन साइड के लिए आप यहाँ पर ये लेवल 86.28 को ब्रेक होने दीजिए, यानी कि वन आवर वाली रेड कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए। अगर आती है तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रहेगा ये लेवल 85.94 का। इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा यहाँ पर ये लेवल रहेगा जो कि लो है आज प्रीवियस डे का 85.57। तो दोस्तों ये इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग देता है अगर, तो उसके बाद फिर हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ रह सकता है वो यहाँ पर ये लेवल यहाँ पर रह सकता है और ये जो लेवल है वो है 85.20 का। तो ये लेवल आपका USOIL में रहेगा। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों। नीचे लिंक यहाँ पर आपको जो एक थंब का बटन है बस उस पर क्लिक करना है और बस लाइक हो जाएगा। और इससे हमारा जो मोटिवेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, इसलिए हमारे लिए इसकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें और दोस्तों वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में और ये वीडियोज़ आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही हैं, हमसे भी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं है, तो ट्रेड लेने से पहले अपने अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह लीजिए। Have a nice day, good bye and stay safe.